हेलो एवरीवन, कैसे हो सब लोग? आई होप कि सब बहुत अच्छे से होंगे। इस वीडियो में हम डिस्कशन करने वाले हैं सेक्शन ए के क्वेश्चन नंबर सेवन्थ के सॉल्यूशन के बारे में। अगर आपने इसे प्रीवियस वीडियो अभी तक नहीं देखा, साथ ही साथ आने वाले वीडियोस का सॉल्यूशन देखना चाहते हो तो कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में, तो एक बार डिस्क्रिप्शन आप जरूर चेक कर लोगे। साथ ही साथ अभी तक हमें Telegram पे ज्वाइन नहीं किया तो फटाफट से हमें Telegram पे भी ज्वाइन कर लोगे। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ क्या है, Harsha made a wind chime using, है ना, यानी कि जो विंड काइम है वो सिंपल फॉर्म में क्या करती है कि Harsha बनाती है। विंड काइम क्या होता है, तो सिंपल फॉर्म में देखो तो र-, दरवाजा के बाहर में आपने देखा होगा कि एक मतलब इसी टाइप का लगा होता है कि जब हवा चलता है ना तो आपस में टकराता है और साउंड जो है वो प्रोड्यूस करता है, याद है? या फिर तुम थोड़ा सा धक्का दे देते हो, थोड़ा सा उसको हिला देते हो, तो फिर उसके बेसिस पे क्या होता है कि वो पूरा म्यूजिकल साउंड जो है वो आपको देखने को मिलता है। और जब उलझ जाता है आपका पूरा दिमाग खराब हो जाता है और आपको दुकानदार के पास लेकर जाना पड़ता है। ये वही wind chime या काइम जो बोलो उसके बारे में दिया गया है, ठीक है। तो Harsha made a week, uh, wind chime using a frame and a metal rod, ठीक है, है ना, metal rod से और एक फ्रेम से मिलकर बना हुआ है, ठीक है। He purchased 8 holes in the frame each 2 centimeter apart, है ना। वो क्या करती है बताओ, ये सिंपल फॉर्म में यहाँ पर जो आपको दिख रहा है ये टोटल आपको 8 होल्स देखने को मिल रहे होंगे, है ना। आप काउंट कर लो, 1 2 3 4 5 6 7 8, है ना, 8 होल्स आपको देखने को मिल रहा है। और हर एक जो है, हर एक के बीच में डिस्टेंस कितना का है, 2 सेंटीमीटर का डिस्टेंस है, ठीक है। Uh, and then hung 8 metal rod from the frame, है ना। और आपको दिख रहा होगा कि 8 metal rod जो है उसमें यहाँ पर हैंग है, 8 होल्स है टोटल। लेकिन ये दोनों होल्स के अगर हम लोग बारे में बात करें, है ना, कौन कौन सा होल्स सर, जैसे एक आप देख लो, इसको पहले मैं मिटा देता हूँ, ठीक है। एक होल देख लो, ये, ये वाला पार्ट आपका खाली है, और दूसरा होल देखो तो ये वाला होल खाली है, बाकी 6 होल्स जो बचे उसमें metal rod जो है वो लटका हुआ है, ठीक है, as shown in the figure below, ठीक है। The end of the metal rod are aligned over a line, यानी कि सारे के सारे जो है एक ही लाइन में है, एक ही लाइन में, एक बड़ा एक छोटा हो सकता है ऐसे, है ना, लेकिन है सभी के सभी क्या एक ही लाइन में, एक straight लाइन में हमें देखने को मिल रहा है। और फिगर में आप देखो तो ये बता भी सकते हो क्योंकि यहाँ पर दिया गया है कि एक straight लाइन में तो हमें देखने को मिल रहा है। चलो ठीक है, shown by the dotted lines in the figure, ठीक है। नीचे क्वेश्चन दिया है कि if all the rods are straight and not swaying then what is the length of the rod P. अच्छा, पी रॉड का लेंथ बताना है कि कितना होगा, चलो बता देते हैं सर, है ना। पी रॉड, पी रॉड ये आपको दिख रहा है, है ना, Rod P नाम भी लिखा हुआ है, तो इसका लेंथ आपको बताना है। तो अगर, अगर हम लोग फिगर में थोड़ा सा बनाना चाहें, है ना, फिगर में थोड़ा सा हम लोग बनाना चाहें तो क्या कर सकते हैं उसके बारे में आप देखोगे, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है, टाइम टेकिंग क्वेश्चन है। जैसे अगर मैं इसको ऐसे straight बनाऊं, इसको मैं ऐसे स्ट्रेट बनाऊं, इसको ऐसे ज्वाइन कर दूं और इसको ऐसे ज्वाइन कर दूं, तो क्या ये आपको ट्रैपीजियम जैसा नहीं दिख रहा है ना। इसको मैं सीधा खड़ा कर दे रहा हूँ, 90 डिग्री रोटेट करके खड़ा कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो ऐसा कुछ आपको दिखाई देगा। ये वाला पार्ट ऐसे बना दिया मैंने, ठीक है, ये वाला पार्ट ऐसे बना दिया, फिर उसके साथ साथ ये वाला पार्ट इधर बना दिया, ठीक है, ये वाला पार्ट मैंने इधर बना दिया और ये वाला पार्ट मैंने इधर बना दिया, ठीक है। देखो ये वाला पार्ट जो है ये इधर है, ये वाला पार्ट जो है वो इधर है, ये वाला पार्ट देखो इधर है और ये वाला पार्ट देखो इधर है, है ना। तो सारा का सारा पार्ट जो है वो मैंने बना रखा है, बहुत खतरनाक दिख रहा है, ठीक है। ये सारा का सारा हमने ऐसे बना दिया है, ठीक है। उसके बाद एट होल्स आपको दिखाई दे रहा है, जिसमें, जिसमें किस होल्स पे, तो एक दो तीन है ना, एक दो तीन, थर्ड होल पे है Rod P, यानी कि थर्ड हॉल है और यहाँ पर बना हुआ है Rod P, ठीक है। ये क्या नाम है इसका, Rod P है। इसका नाम मैं दे दूं, इसका नाम बोलो, नाम दे दिया जाए क्या, इसका नाम दे देता हूं मैं ए, है ना, बी, इसका नाम देता हूँ सी, इसका नाम देता हूँ डी, और जो Rod P आपको दिख रहा है, है ना, इसका नाम दे देते हैं पी क्यू। क्या नाम दे देते हैं, पी क्यू नाम दे देते हैं, ठीक है। वैसे के लिए, है ना, ऐसे के लिए हम लोग नाम दे देते हैं। अगर आप देखो तो हर एक डॉट क्योंकि दो सेंटीमीटर में था तो यहाँ पर कितना आएगा, दो सेंटीमीटर, यहाँ पर भी आएगा दो सेंटीमीटर, यहाँ पर भी आएगा दो सेंटीमीटर आएगा ना, तो दो चार छह सेंटीमीटर फिर आता है रॉड, तो यानी कि ये वाला लेंथ कितना हो गया, सिक्स सेंटीमीटर हो गया, कितना हो गया, सिक्स सेंटीमीटर हो गया। उसी टाइप से अगर इधर का लेंथ देखो, ये वाला तो Rod P हो गया, तो यहाँ पर हो गया अगेन दो चार छः आठ, है ना, यानी कि ये वाला लेंथ कितना हो गया बताओ, ये वाला लेंथ हो गया एट सेंटीमीटर, कितना हो गया एट सेंटीमीटर, ऊपर हो गया सिक्स सेंटीमीटर और नीचे हो गया कितना एट सेंटीमीटर। चलो ठीक है, अच्छी बात है। तो अब आपको निकालना है पीक्यू का लेंथ निकालना है कि पीक्यू का लेंथ कितना होगा। तो देखो कोई डायरेक्ट मेथड नहीं है, कुछ और लेंथ हमें गिवन है क्या, हाँ ये लेंथ दिया है ट्वेंटी नाइन, है ना, ये हमें लेंथ दिया हुआ है कितना, ट्वेंटी नाइन सेंटीमीटर, ठीक है, ट्वेंटी नाइन सेंटीमीटर हमें गिवन है। चलो ठीक है, और उसका लेंथ हमें दिया हुआ है सिक्स सेंटीमीटर, सिक्स सेंटीमीटर किसका लेंथ है, ये वाला पार्ट का, है ना, ये वाले पार्ट का लेंथ कितना है, सिक्स सेंटीमीटर है, ठीक है। चलो सब कुछ बना लिया आपने, सब कुछ बना लिया, इधर सिक्स हो गया, है ना, सिक्स हो गया, ये एट हो गया, ये ट्वेंटी नाइन हो गया, ये सिक्स हो गया। चलो ठीक है, अगर आपको डायरेक्ट पीक्यू का लेंथ फाइंड आउट करना है तो ट्रैपेजियम में कोई ऐसा रूल नहीं होता, उसके लिए आपको करना पड़ेगा कंस्ट्रक्शन। क्या करना पड़ेगा बताओ, कंस्ट्रक्शन करना पड़ेगा। और कंस्ट्रक्शन में हम लोग क्या कर रहे हैं कि ए को सी से ज्वाइन कर दे रहे हैं, है ना, ए को क्या कर दे रहे हैं, सी से ज्वाइन कर दे रहे हैं, कुछ इस टाइप से, है ना। ए को हमने सी से ज्वाइन कर दिया और इस पॉइंट का नाम दे देते हैं कुछ भी, लेट अस सपोज एम। क्या दे रहे हैं इस पॉइंट का नाम, तो इस पॉइंट का नाम हम लोग दे देते हैं एम, ठीक है।
चलो अच्छी बात है। अब अब ये सारा का सारा क्वेश्चन जो है एकदम क्रिस्टल क्लियर हो चुका है, है ना। अब एकदम क्रिस्टल क्लियर हो चुका है। अब तुम सिंपल सा फॉर्मूला लगा दो और आंसर जो है उसे फाइंड आउट कर लोगे कि क्या होगा। सबसे पहले, सबसे पहले अगर आप देखो, क्योंकि ये न्यूमेरिकल क्वेश्चन है ना, थोड़ा टाइम टेकिंग है, है ना, इसमें लगेगा थोड़ा टाइम आपको। तो क्या तुम ट्रायंगल, ट्रायंगल ए, कौन सा ट्रायंगल, ए पी एम, छोटू वाला ट्रायंगल सबसे पहले चलते, ए पी एम, और इसको क्या तुम सिमिलर प्रूव कर सकते हो ट्रायंगल ए डी सी के, ट्रायंगल ए डी सी के, है ना। ये छोटू वाला ट्रायंगल ए पी एम जो होगा उसको क्या आप सिमिलर प्रूव कर सकते हो ए डी सी के। देखो एंगल ए एंगल ए दोनों में कॉमन होगा और यहाँ वाला पर जो एंगल 90 डिग्री बनेगा, यहाँ पर भी एंगल कितना बनेगा 90 डिग्री। या तुम बोल सकते हो कि दोनों एंगल कितना कॉरस्पॉन्डिंग एंगल से इक्वल होगा, है ना, होगा ना, बोलो होगा कि नहीं होगा? आप बोलोगे हाँ सर बिल्कुल होगा, ठीक है। तो ये दोनों सिमिलर हो गए और अगर ये दोनों सिमिलर हो गए तो इनके साइड के रेशियो जो होंगे वो सेम हो गए। यानी कि अगर आप लिखो तो A P by A P by A D, है ना, ए पी बाई ए डी पहला दो और इसका भी पहला दो, है ना। और हमें कौन सा चाहिए, ए एम वाला चाहिए, यानी कि फर्स्ट थर्ड, तो इसका भी क्या होगा फर्स्ट थर्ड, यानी ये इक्वल होगा किसके, ए एम बाई ए सी के, A M by A C के, ये इक्वल हमें देखने को यहाँ पर मिलेगा, ठीक है। बोलो ठीक है कि नहीं है? आप बोलोगे एकदम ठीक है, एकदम ठीक है, ठीक है। अब चलो वैल्यू पुट कर दो और आंसर जो है वहां से फाइंड आउट करो कि कितना पीएम का वैल्यू आपको निकालना है, ठीक है। किसका वैल्यू निकालना है, पीएम का वैल्यू निकालना है। तो ऐसा करते हैं ना कि एएम और एसी से हमें क्या ही मतलब है ना, एएम और एसी से क्या ही मतलब, इसको मिटाते हैं, इसको मिटाते हैं, इससे हमें मतलब नहीं है। हमें तो किसका वैल्यू चाहिए, पीएम का वैल्यू चाहिए ना। तो हमें यहाँ पर लिखना पड़ेगा PM by DC, PM by DC, है ना, इसका दो डिवाइड बाय इसका दो, है ना। तीनों हम लोग लिख सकते हैं ना, तीनों के कॉरस्पॉन्डिंग जो साइड्स होते हैं उसका रेशियो जो होता है तीनों साइड में सेम होता है। अगर आप लिखना चाहो इसके इक्वल तो आप लिख सकते हो कि ए एम बाई ए सी होगा, ए एम बाई ए सी होगा जो अभी आपने लिखा था, बट इसका कोई हमें ज़रूरत नहीं है, है ना, क्योंकि उसका वैल्यू तो हमसे पूछा ही नहीं है, इसका कुछ यूज ही नहीं है, तो इसको हटा देते हैं अभी के लिए, ठीक है। चलो एपी, एपी कितना दिया है, एपी दिया है सर सिक्स, ठीक है, और उसके साथ साथ पीडी कितना दिया हुआ है, है ना, AP by AD, AD क्यों कर दिया हमने, एडी क्यों कर दिया, AP by, AP by AD, अच्छा छोटा बाई बड़ा लिखा है ना, AP by AD is equals to क्या कर दिया, PM by DC, PM by DC, हाँ चलो ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। चलो अगर एडी तुम निकालोगे, एडी कितना आ जाएगा, तो आप बोलोगे सिक्स प्लस एट हो जाएगा, है ना, कितना हो जाएगा, सिक्स प्लस एट हो जाएगा, ठीक है, is equals to, is equals to PM, PM कितना है, पीएम निकालना है सर हमें, चलो ठीक है पीएम लिख दिया, divided by, divide by DC, DC कितना दिया, वेल लेंथ देखो दिया है ट्वेंटी नाइन, कितना दिया है, लेंथ दिया है ट्वेंटी नाइन, ठीक है।
एक सेकंड, ट्वेंटी नाइन अच्छे से लिख देता हूँ मैं, हाँ ट्वेंटी नाइन, ठीक है। तो अगर तुम्हें पीएम निकालना है, क्या निकालना है, पीएम निकालना है, तो क्या कर दोगे, सिक्स को मल्टीप्लाई कर दोगे ट्वेंटी नाइन से, और नीचे कितना हो गया, फोर्टीन हो गया, कितना हो गया, फोर्टीन हो गया। टू के टेबल में थ्री टाइम्स और टू के टेबल में सेवन टाइम्स, तो इस बेसिस पे पीएम कितना आ गया, तो ट्वेंटी नाइन थ्री जा एट्टी सेवन हो गया, ट्वेंटी नाइन थ्री जा कितना हो गया एट्टी सेवन और डिवाइड बाई सेवन। ये अभी पीएम का लेंथ आया है जो कि कितना आया eighty seven by seven centimetre. तो इसी टाइप से जैसे पीएम आपने निकाला वैसी तरह एम क्यू आप निकालो और दोनों को ऐड कर दोगे तो आंसर आ जाएगा, ठीक है। चलो अब आगे हमें क्या करना होगा, ये थोड़ा टाइम टेकिंग क्वेश्चन है, इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता, ठीक है, इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता। अब अगर आप देखो तो अब इस केस में क्या करना पड़ेगा तुमको, इस केस में तुमको ये जो ट्रायंगल है, है ना, कौन सा ट्रायंगल, ट्रायंगल अगर आप देखो तो सी एम क्यू है ना, ट्रायंगल सी एम क्यू जो है उसको सिमिलर करना होगा किसके, सी एम क्यू को आप सिमिलर कर दोगे किसके, सी ए बी के, है ना, किसके, सी ए बी के, है ना। अगेन वही एंगल एंगल के बेसिस पे ये हमारा सिमिलर हो जाएगा, एंगल सी दोनों में कॉमन है और ये जो एंगल क्यू दिख रहा है वो एंगल बी के इक्वल होगा, ठीक है, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल से, है ना। ये वाला एंगल जो होगा, ये वाला जो एंगल होगा वो इस एंगल के इक्वल देखने को मिलेगा कॉरस्पॉन्डिंग एंगल से, ठीक है, समझ गए बात को। चलो तो इस बेसिस पे अगेन साइड का रेशियो तुम सेम लिख सकते हो, बोलो लिख सकते हो कि नहीं लिख सकते? हाँ सर लिख सकते हैं हम लोग। क्या लिख सकते हो बताओ, क्या लिख सकते हो, कौन कौन सा लेंथ हमें चाहिए? हाँ ये लेंथ चाहिए, ये लेंथ चाहिए, ठीक है। तो देखो क्या लिख सकते हो आप, लिख सकते हो दैट इज सी क्यू, है ना, C Q divided by C Q, ये तीन, ये, ये फर्स्ट और थर्ड है तो इधर भी हो जाएगा फर्स्ट और थर्ड, यानी कि सी बी, क्या हो जाएगा, यानी कि हो जाएगा सी बी। थोड़ा ऊपर कर दूं मैं, हाँ हाँ ताकि दिखे हमें, हाँ चलो ठीक है। और ये इक्वल कर दोगे तुम, ये इक्वल कर दोगे किसके इक्वल कर दोगे, that is, that is M Q, M Q, M Q, यानी कि सेकेंड थर्ड, तो इसका सेकेंड थर्ड क्या आएगा, divided by A B, divide by A B. अब वैल्यू पुट कर दो और आंसर जो है उसे फाइंड आउट कर लो फटाफट से। सी क्यू कितना है, C Q sir C Q by C B, इसका तो रेशियो हमारे पास नहीं है तो हम कैसे निकाल पाएंगे कि इसका वैल्यू कितना होगा। चलो देखो फिर से मैं तुम्हें कॉन्सेप्ट बता रहा हूं, कॉन्सेप्ट पे ध्यान दोगे तुम। देखो नीचे फिगर्स एक बार फिर से मैं बता रहा हूं ताकि आप अच्छे तरीके से समझ सको इस बात को, ठीक है। देखो इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ, आ गए, क्या बात है। देखो ये हमारे पास कुछ इस टाइप का था, है ना, इस टाइप का था, इस टाइप का था, यहाँ पर ऐसे साइड था और ये वाला पार्ट हमने ऐसे कनेक्ट किया था, है ना। अगर तुम, अगर तुम देखो ये था ए, बी सी डी, ये पी था और ये क्यू था। अगर तुम यहाँ पर देखो तो क्या तुम, क्या तुम इसमें इस वाले ट्रायंगल यानी कि ए डी सी में क्या तुम बीपीटी लगा सकते हो? ए डी सी में बीपीटी लगा सकते हो। और बीपीटी के बेसिस पे क्या होगा कि A P by P D जो होगा, A P by P D जो होगा वो इक्वल होगा, वो इक्वल होगा, इस पॉइंट को एम बोले थे ना, ये इक्वल होगा किसके, A M by M C के, A M by M C के। बोलो ये वाला जो लाइन आपको दिख रहा है, ये वाला जो आपको लाइन दिख रहा है, ये इस लाइन के पैरेलल होगा। तो बीपीटी के बेसिस पे इसके साइड का रेशियो यानी कि A P by P D ये A M by C M के इक्वल आएगा। बोलो आएगा या नहीं आएगा? आप बोलोगे हाँ सर बिल्कुल आएगा। अब चलो इस वाले ट्राइंगल में, किस वाले ट्राइंगल, ये वाला ट्राइंगल में चलो, दिख रहा ना ट्राइंगल तुमको, दिख रहा है ना ये वाला ट्राइंगल, बस इसी ट्राइंगल में चलना है तुमको, ठीक है। इस ट्राइंगल में चलोगे, अगेन आप लगा दोगे किसका, बीपीटी। तो इस केस में अगर आप बीपीटी लगाओगे तो बीपीटी लगाने के बाद आपको क्या मिलेगा, अगेन आपको मिलेगा A M by M C, है ना, क्या मिलेगा कि B Q, B Q by Q C या सी क्यू जो बोलो, B Q by Q C is equals to क्या मिलेगा, A M by M C, A M by M C मिलेगा। देखो right hand right hand same है तो left hand left hand same होगा, यानी कि A P by P D का जो रेशियो आया था जो कि कितना था, ये था सिक्स बाई एट, तो इसका भी रेशियो कितना होगा, है ना, क्या क्या आ गया कि A P by P D जो होगा वो इक्वल होगा किसके, that is B Q by Q C के, B Q by Q C के। और A P by P D है किसके इक्वल, तो ये था सिक्स बाई एट के इक्वल, है ना। देखो ऊपर में सिक्स सेंटीमीटर और एट सेंटीमीटर आया था, है ना, तो A P by P D, A P by P D किसके आ रहा है सिक्स बाई एट, तो B Q by Q C भी किसके इक्वल आएगा, है ना, बोलो B Q by Q C भी किसके इक्वल आएगा, सिक्स बाई एट के इक्वल आएगा। यानी कि अगेन तुम लिख सकते हो इस बात को, इसको मिटा दूं मैं, बोले मिटा दूं इसको मैं, चलो ठीक है, यानी कि जितना रेशियो उसका था वही रेशियो इसका भी आएगा, ठीक है। मतलब पूरा मैं तुमको क्लियर बता रहा हूँ, ऐसा नहीं बता रहा हूँ, मैं बताना चाहता था तो ये भी लिख सकता था कि क्योंकि ये सेम है तो ये भी सेम होगा, ठीक है, ये सेम है तो ये भी सेम होगा। चलो तो इस बेसिस पे बता दो क्या हो जाएगा, इस बेसिस पे तुम्हारा ये भी हो जाएगा सिक्स, है ना, ये भी तुम्हारा कितना हो जाएगा, ये भी तुम्हारा सिक्स सेंटीमीटर हो जाएगा, और ये भी तुम्हारा कितना हो जाएगा, एट सेंटीमीटर हो जाएगा, कितना हो जाएगा, एट सेंटीमीटर हो जाएगा। तो अब क्या करना है तुमको, सारा वैल्यू पुट कर देना है और आंसर जो है उसी के बेसिस पे तुम्हें देखने को मिलेगा, ठीक है। देखो सिंपल फॉर्म में हमें क्या दिया हुआ है, C Q by C B, C Q कितना है तो सी क्यू अगर आप देखो तो ये एट दिया हुआ है, ठीक है sir. C B, C B अगर आप चेक करो तो सी बी टोटल है ना, यानी कि ये हो जाएगा क्या, एट प्लस का six is equals to M Q, M Q ये तो हमें फाइंड आउट करना है, ये हो गया एम क्यू और divided by A B, A B कितना है, दैट इज सिक्स है ना, ए बी कितना है सिक्स है, ठीक है। अब आ जाओ इसको सॉल्व कर दो, सिंपल फॉर्म में तुम्हारा आंसर निकल कर आ जाएगा, ठीक है।
आंसर निकल कर आ जाएगा। देखो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा एट और नीचे हो जाएगा कितना? फोर्टीन, नीचे कितना हो जाएगा? Fourteen is equals to M Q हमें निकालना है और बाई कितना हो जाएगा? सिक्स हो जाएगा। तो सिंपल फॉर्म में, सिंपल फॉर्म में अगर आप एम क्यू निकालो तो M Q is equals to कितना आ जाएगा? एट सिक्स फोर्टी एट और फोर्टी एट बाई कितना? फोर्टीन। अगर इसको कैंसिल कर दो टू के टेबल में ट्वेंटी फोर टाइम्स में और ये सेवन टाइम्स में, तो इसका मतलब क्या हो गया? इसका मतलब हो गया हमारे पास कि जो एम क्यू का लेंथ आया है वो एम क्यू का आ गया कितना? Twenty four by seven, twenty four by seven इतना क्या सेंटीमीटर, इतना क्या सेंटीमीटर, ठीक है। चलो आ जाओ, अब हमें क्या निकालना है? रेथ लेंथ निकालना था किसका? Rod P का, ठीक है, Rod P का लेंथ निकालना था किसका? That is rod P का। तो Rod P का लेंथ कितना आएगा? तो Rod P का लेंथ आएगा, इससे पहले हम लोग पीएम का लेंथ निकाले थे, कितना आया था? एटी सेवन बाई सेवन, ठीक है। तो इसका वैल्यू पुट कर देते हैं, यहाँ हो जाएगा कितना? एटी सेवन बाई सेवन और इसका वैल्यू कितना आया है? प्लस का twenty four by seven, twenty four by seven, दोनों को ऐड कर दो, आंसर एकदम फटाफट से निकल कर आ जाएगा, है ना। दोनों को ऐड कर दो, आंसर फटाफट से निकल कर आ जाएगा। तो ये कितना हो गया? सेवन हो गया, ये हो जाएगा क्या? एटी सेवन और प्लस का कितना? ट्वेंटी फोर, प्लस का कितना? ट्वेंटी फोर, तो ये कितना हो जाएगा? One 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 by seven, इतना क्या सेंटीमीटर, इतना क्या सेंटीमीटर। तो ये एक्चुअल में जो होगा इसका लेंथ हमें देखने को मिलेगा। वीडियो लेंथ बहुत बड़ा हो गया, एक नंबर का क्वेश्चन कहीं से भी ये डिजर्व करता है, बताओ तुम्हें, कहीं से भी ये भी एक नंबर का नम, एक नंबर डिजर्व करता है, ये तो हमको लगता है पांच नंबर वाला क्वेश्चन होना चाहिए। <laughs> बट ठीक है, क्वेश्चन आ रहे हैं ऐसे तो क्या ही कर सकते हैं, हम लोग को सॉल्व करना पड़ेगा। हालांकि बोर्ड एग्जामिनेशन में इतना ज़्यादा खतरनाक स्टैंडर्ड तो आपको देखने को नहीं मिलेगा, बट ये क्वेश्चन हमारा जो था वो अच्छा था। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में, तो एक बार डिस्क्रिप्शन आप जरूर चेक कर लोगे।